नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस दुनिया में कर्म को मानने वाले लोग कहते हैं भाग्य कुछ नहीं होता और भाग्यवादी लोग कहते हैं किस्मत में जो कुछ लिखा होगा वही होकर रहेगा। यानी इंसान कर्म और भाग्य इन दो बिंदुओं की धुरी पर घूमता रहता है और एक दिन इस जग को अलविदा कहकर चला जाता है। भाग्य और कर्म को अच्छे से समझने के लिए पुराणों में कहानी का उल्लेख मिलता है। एक बार देवर्षि नारद जी बैकुंठ धाम गए। वहां उन्होंने भगवान विष्णु का नमन किया। नारद जी ने श्रीहरि से कहा, प्रभु, पृथ्वी पर अब आपका प्रभाव कम हो रहा है। धर्म पर चलने वालों को कोई अच्छा फल नहीं मिल रहा, जो पाप कर रहे हैं उनका भला हो रहा है। तब श्रीहरि ने कहा, ऐसा नहीं है देवर्षि, जो भी हो रहा है सब नियति के जरिए हो रहा है। नारद बोले, मैं तो देखकर आ रहा हूँ, पापियों को अच्छा फल मिल रहा है और भला करने वाले, धर्म के रास्ते पर चलने वाले लोगों को बुरा फल मिल रहा है। भगवान ने कहा, कोई ऐसी घटना बताओ। नारद ने कहा, अभी मैं एक जंगल से आ रहा हूँ। वहाँ एक गाय दलदल में फंसी हुई थी, कोई उसे बचाने वाला नहीं था। तभी एक चोर उधर से गुजरा। गाय को फंसा हुआ देखकर भी नहीं रुका। वो उस पर पैर रखकर दलदल लांघ कर निकल गया। आगे जाकर चोर को सोने की मोहरों से भरी एक थैली मिली। थोड़ी देर बाद वहां से एक वृद्ध साधु गुजरा। उसने उस गाय को बचाने की पूरी कोशिश की, पूरे शरीर का जोर लगाकर उस गाय को बचा लिया, लेकिन मैंने देखा कि गाय को दलदल से निकालने के बाद वो साधु आगे गया तो एक गड्ढे में गिर गया। प्रभु, बताइए ये कौन सा न्याय है? नारद जी की बात सुन लेने के बाद प्रभु बोले, यह सही ही हुआ। जो चोर गाय पर पैर रखकर भाग गया था उसकी किस्मत में तो एक खजाना था, लेकिन उसके इस पाप के कारण उसे केवल कुछ मोहरें ही मिली। वहीं उस साधु को गड्ढे में इसलिए गिरना पड़ा क्योंकि उसके भाग्य में मृत्यु लिखी थी, लेकिन गाय को बचाने के कारण उसके पुण्य बढ़ गए और उसकी मृत्यु एक छो चोट में बदल गई। इंसान के कर्म से उसका भाग्य तय होता है। इंसान को कर्म करते रहना चाहिए, क्योंकि कर्म से भाग्य बदला जा सकता है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर देगा। दूसरी कहानी, कर्म बड़ा या भाग्य। ये प्रश्न प्राचीन काल से ही एक उलझन बना हुआ है। संसार में कर्म को मानने वाले व्यक्ति कहते हैं कि भाग्य कुछ नहीं होता, तो कुछ भाग्यवादी व्यक्ति कहते हैं कि भाग्य में जो कुछ भी लिखा है वो निश्चित है। मनुष्य कर्म और भाग्य इन दोनों बिंदुओं को अलग अलग दृष्टिकोण से देखते हैं। कर्म और भाग्य के इस प्रतिद्वंदिता सत्य व सटीक उत्तर श्रीमद् भगवद गीता में स्पष्ट किया गया है, जिससे आज हम आपको परिचित कराएंगे। ज्ञान वृद्धि हेतु वीडियो को अंत तक देखें व चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। भाग्य कर्म को स्पष्टता से समझने के लिए पुराणों में एक कथा का उल्लेख मिलता है। वो कथा इस प्रकार है। प्राचीन काल में एक संत हुआ करते थे, उनका नाम ज्ञानेश्वर था। उनके दो शिष्य थे, परमेश्वर और भागेश्वर। एक दिन कर्मेश्वर और भागेश्वर के बीच बहुत बड़ी बहस हो गई कि कर्म बड़ा है या भाग्य। कर्म ईश्वर कर्म को बड़ा मानता था, परंतु भागेश्वर भाग्य को बड़ा मानता था। उन दोनों में बहस इतनी बढ़ गई कि उन्हें जाकर अपने गुरु ज्ञानेश्वर से इसका उत्तर मांगना पड़ा। उनके गुरु ज्ञानेश्वर ने उनसे कहा कि मैं तुम्हें इसका उत्तर अवश्य दूंगा, प्रातः काल तुम दोनों मुझे मेरी कुटिया के आगे मिलना। ऐसा कहकर ज्ञानेश्वर ध्यान लगाने चले गए। अगले दिन कर्णेश्वर और भागेश्वर गुरुजी की कुटिया के आगे खड़े हो गए। जब उनके गुरुजी अपनी कुटिया से बाहर आए तब उन्होंने अपने शिष्यों को एक बहुत गहरे अंधेरे वाली कुटिया में बंद कर दिया। उस कुटिया में रोशनी की एक भी किरण नहीं थी। कुछ समय बीतने के पश्चात कर्म ईश्वर और भागेश्वर को भूख प्यास लगने लगी। बागेश्वर ने सोचा, जो मेरे प्रारंभ यानी जो मेरे भाग्य में लिखा है वो निश्चित है, उसमें मैं परिवर्तन नहीं कर सकता, इससे अच्छा मैं राम नाम ही रखता हूँ। ऐसा सोचकर भागेश्वर ने राम नाम लेना आरंभ कर दिया, किंतु कर्णेश्वर को ये कदापि स्वीकार नहीं था। उसने सोचा, मुझे करण करना पड़ेगा, अन्यथा मैं भूखा मर जाऊंगा। तो वह खड़े होकर उस अंधेरी कुटिया में खाने पीने की वस्तु खोजने लगा। कभी उसका सिर किसी वस्तु से टकरा जाता तो कभी उसके पैर में चोट लग जाती, किंतु वह ना तो थका और ना ही उसने हार मानी। बहुत प्रयत्न करने के पश्चात उसे एक मटका मिला। जब उसने मटके के अंदर हाथ डाला तो मटके में उसे चने मिले। परमेश्वर जनों को पाकर इतना प्रसन्न हुआ कि उसकी प्रसन्नता का कोई ठिकाना नहीं था। फिर वो वहां बैठकर उन जनों को खाने लगा। चने खाते खाते कभी कभी उसके मुंह में कुछ कंकड़ आ जाते तो वो उन कमरों को भागेश्वर को दे दिया करता था। अगली सुबह जब उनके गुरु जी ज्ञानेश्वर ने कुटिया का द्वार खोला तो देखा कि कर्म ईश्वर का तो पेट भरा हुआ था, परंतु भागेश्वर भूखा था। कुटिया का द्वार खुलने के कारण जब कुटिया में रोशनी हुई तब कर्म ईश्वर आश्चर्यचकित रह गया। कर्म ईश्वर नागेश्वर को जो कंकड़ समझ कर दे रहा था वो कंकड़ नहीं किंतु हीरे थे। इस कथा का अर्थ व निष्कर्ष हर व्यक्ति के लिए अलग अलग हो सकता है। अब हम आपको बताएंगे कि कर्म बड़ा है या भाग्य। वास्तव में सत्य तो ये है कि दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, दोनों में से कोई भी न तो छोटा है और न ही बड़ा। अगर आप अच्छे कर्म नहीं करेंगे तो परिणाम स्वरूप आपका भाग्य भी आपका साथ नहीं देगा, और अगर आपका भाग्य अच्छा नहीं होगा तो आप कर भी ठीक से नहीं कर पाएंगे। श्रीमद् भगवत गीता के तीसरे अध्याय के आठवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हम कुरु कर्म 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 जायज अक्रमण है शरीर यात्रा प्रसिद्ध हितकर मन है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, नेताम कुरु कर्म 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 जायज आक्रमण है शरीर यात्रा पिक्चर देना प्रसिद्ध हितकर मन है। अपना नित्य कर्म करो, क्योंकि कर्म न करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है। कर्म के बिना तो शरीर का निर्वाह भी नहीं हो सकता। इस संपूर्ण कथा के अनुसार परमेश्वर हो या भागेश्वर, दोनों को ही कर्म करना पड़ा। एक नहीं खाने की खोज की तो दूसरे ने राम नाम की साधना। कर्म करने से कोई मुंह नहीं मोड़ सकता, और अगर आपने कर्म किया है तो उसका फल आपको अवश्य मिलेगा। अब बहुत से व्यक्ति यह भी कहेंगे कि भागेश्वर को इतना बड़ा फल क्यों मिला। इससे संबंधित भी भगवान ने कहा है, सर्वधर्मान परित्याज्य मामी कम शरणम व्रज ममता शर्मा पर भी हो मोक्ष शमीमा सोचा है। इसका भावार्थ है, संपूर्ण धर्म अर्थात संपूर्ण कर्तव्य कर्मों के आश्रय को छोड़कर तू केवल मेरी शरण में आजा, मैं तुझे सभी पापों से मुक्त कर दूंगा, चिंता मत कर। अब हम इस प्रस्तुति के मूल को जानते हैं। कर्म या भाग्य में से कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता। भाग्य लोहे के समान है, जहाँ कर्म रूपी चुंबक होता है वही भाग्य खींच आता है। वास्तव में भाग्य हमारे कर्मों का ही परिणाम है। अनुकूल कर्म किए जाएं तो भाग्य को अपनी ओर मोड़ा जा सकता है, परंतु भाग्य के सहारे बैठकर कर्मों से दूरी बना लेना ही पराजय, दुख और परेशानियों का कारण बनता है। आज के लिए केवल इतना ही। हम आशा करते हैं कि हमारी प्रस्तुति आपको पसंद आई होगी। अपने विचार अभिव्यक्त करने के लिए कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें व चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय जय श्री राम। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर आइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।